अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफा zulekhas kitchen से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी फ़िश मसाला फ्राई। मैं इसे सरसों फ्राई फ़िश कहती हूँ, आप चाहें तो फ़िश मसाला फ्राई भी कह सकते हैं। मैंने यहाँ लिया है रावस, मज़ेदार सी, आप कोई भी तरीके की मच्छी इस्तेमाल कर सकते हैं इस रेसिपी में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ज़बरदस्त क्विक इजी बनने वाली, झटपट बनने वाली और मज़ेदार बनने वाली रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्राऑर्डिनरी मच्छी बनाते हैं आज की। चलिए सबसे पहले मिक्सर जार के अंदर दो टेबलस्पून राई यानी कि सरसों डाल दीजिए और इसके साथ साथ एक छोटा चाय का चम्मच जीरा, साबुत जीरा और एक छोटा चाय का चम्मच साबुत धनिया, आठ दस काली मिर्च। अब यहाँ पर मैं डाल देती हूँ चौदह पंद्रह लहसुन की कली और जो अदरक है मेरे पास बारीक कटी हुई रखी है तो मैं आपको बता देती हूँ कितनी है। एक टीस्पून भरकर अदरक ले लीजिए। और हरी मिर्चियाँ मैं मेरे स्वाद अनुसार डाल रही हूँ, अब आपको जितनी स्पाइस चाहिए उस हिसाब से डाल दीजिए। ये ज़्यादा स्पाइसी वाली नहीं है, फीकी है तो मैंने एक तोड़कर डाली है। यहाँ पर डेढ़ छोटे चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये ज़्यादा स्पाइसी वाला नहीं है तब भी आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं। हाँ, और आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर, वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच चाट मसाला मैं डाल रही हूँ, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। आधा छोटे चाय का चम्मच नमक या स्वाद अनुसार डाल दीजिए, आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी, थोड़ा सा पानी डालकर बहुत अच्छे से पीस लीजिए और ऐसा पेस्ट बना लीजिए। पानी ना पीसने के लिए जितना चाहिए होगा वैसा ले लीजिएगा, तकरीबन चार पाँच टेबलस्पून जितना लगेगा, क्योंकि इस तरीके से आपको गाढ़ा पेस्ट बनाना है। अब यहाँ पर मैंने ली है मच्छी, ये तकरीबन 800 ग्राम है और रावस मच्छी है। आप चाहें तो सुरमई ले सकते हैं, पापलेट ले सकते हैं, कतला ले सकते हैं, जो आपकी मनपसंद मच्छी हो उसे लीजिए और पीसेस करवा लीजिएगा। और ये 800 ग्राम है लेकिन। अच्छा, इसे सबसे पहले मैंने है ना नमक खूब सारा एक डेढ़ टेबल स्पून जितना लगाया, बहुत अच्छे से मिक्स करके इसे ढककर मैंने फ्रिज में रख दिया एक घंटे के लिए, सो that नमक मच्छी के अंदर चढ़ेगा तो टेस्ट बेहतर आएगा। अच्छा, अब एक घंटे के बाद मैंने फ्रिज से निकाल लिया और इसे बहुत ही अच्छे से धो लीजिए, लेकिन हल्के हाथ से धोइएगा और जो भी गंदगी वगैरह लगे आपको वो सारा निकाल लीजिएगा, जो भी कालापन जैसा भी लगे वो भी निकाल लीजिएगा। धो के नितार कर इसे साइड पर रख दीजिए, हल्के हाथ से धोइएगा। हाँ, जो मसाला हमने सबसे पहले बना के रखा था वो मच्छी के अंदर डाल दीजिए, बहुत अच्छे से वेल कोट कीजिए। मैं क्या कर रही हूँ, चार पांच मच्छी लेके उस पर थोड़ा मसाला लगा के उसे पहले अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। मेरे हाथ साफ हैं तो मैंने हाथों से किया है।
आप चाहें तो स्पैचुला की मदद से कर सकते हैं। थोड़ी थोड़ी मच्छी डाल रही हूँ और मसाला लगा रही हूँ। और मसाला एक साथ जब हम लगाते हैं ना तो बहुत सारी मच्छी को आप बहुत रफली हैंडल करने के चांसेस रहते हैं। तो मच्छी को हमेशा बहुत ही प्यार से <laughs> एकदम अच्छे से डेलिकेटली जेंटली उसे मिक्स कीजिएगा। तो चलिए तकरीबन ये पूरी तरीके से मिक्स हो चुकी है। जो भी लगा हुआ हो आपके जो मिक्सर जार वगैरह के अंदर वो भी पूरी तरीके से पोंछ वोछ के ले लीजिए, मसाला कोई भी वेस्ट मत कीजिए। बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसे ढक कर फ्रिज के अंदर एक घंटे के लिए मैरिनेट करने के लिए रहने दीजिए, क्योंकि मैरिनेट होगा तो मसाला अंदर चढ़ेगा तो और मज़ेदार स्वादिष्ट टेस्ट आएगा ना। तकरीबन एक घंटा हो चुका है। फ्राई पैन के अंदर आप नॉर्मल तेल भी डाल सकते हैं, बट मैं यहाँ सरसों का तेल डाल रही हूँ क्योंकि मैं सरसों वाली मज़ेदार सी मच्छी बना रही हूँ, है कि नहीं? <laughs> तो सरसों डालने के बाद, तेल डालने के बाद उसे बहुत अच्छा खौलता हुआ गर्म होने दीजिए, धुआं निकले ऐसा गर्म होने दीजिए। जब धुआं निकलने लगे तो चूल्हे को कर दीजिए बंद, हल्का ठंडा हो जाए फिर वापस चूल्हे को चालू कर दीजिए। ये मच्छी देख सकते हैं बढ़िया सी मैरिनेट हो चुकी है। अब चूल्हा चालू करने के बाद हल्का सा गर्म हो जाने दीजिए। उसके बाद आप मच्छी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर सारी तवे के ऊपर लगा दीजिए। अच्छा, अगर आप नॉर्मली सादा तेल डाल रहे हैं तो आप ये जो एकदम गर्म करने वाला प्रोसीजर है वो करने की ज़रूरत नहीं है। ये हमेशा सिर्फ और सिर्फ जो सरसों का तेल होता है उसी के लिए एकदम हाई टेम्परेचर पे गर्म किया जाता है और फिर बंद करने के बाद नॉर्मल टेम्परेचर पे आता है। फिर उसे आप वापस चूल्हा चालू करके फिर आगे का प्रोसीजर करते हैं। चलिए अब यहाँ पर आप जब लगा दें सारी मच्छी तो फास्ट आंच पर नहीं, मीडियम आंच पर उसे तकरीबन दो मिनट तक फ्राई होने दीजिए। जब दो मिनट हो जाए तो पलट दीजिए। पलटने के बाद भी दो मिनट तक आप फ्राई करिए इसे। अच्छा, पलटने के बाद आप देखेंगे ना मुझे थोड़ा सा मसाला ऐसा लग रहा है, हल्का सा कम लग रहा है, तो मैं क्या करूँगी पलटने के बाद है ना फिर से थोड़ा थोड़ा जो मसाला जो बाउल के अंदर है जिसमें मैरिनेट करके रखा है उसमें से मसाला ले लेके मैं इसके ऊपर थोड़ा सा लगाते जाती हूँ, तो उस हिसाब से थोड़ा और मजा मसाला मिलेगा ना। और उसके बाद उलट पलट करते हुए इसे तकरीबन छः से सात मिनट तक पका लीजिए। मैंने टोटल सात मिनट पकाया है उलट पलट करते हुए। सात मिनट हो जाए तब तक आपकी मच्छी भी हो जाएंगी, पर इतने बड़े बड़े पीस तो है नहीं, और दोनों ओर से बढ़िया से मज़ेदार सी मच्छी भी पक चुकी होती है और आप देख सकते हैं मसाला भी बढ़िया सा गोल्डन हो जाता है। तो बस वहां तक ही आपने मीडियम आंच पर फ्राई करना है। चलिए सात मिनट हो चुके हैं, मैं चूल्हा कर देती हूँ बंद और ये बन गई हमारी सरसों मच्छी मसाला फ्राई। आप इसे मसाला फ्राई मच्छी भी कह सकते हैं। बहुत ही लजीज झटपट देखा आपने बन गई है और बहुत ही डिलीशियस है। मैंने इसे हरी चटनी के साथ सर्व किया है और मैं इसे रोटी के साथ सर्व कर रही हूँ और थोड़े से सैलड भी मैंने इस तरीके से काट कर रखे हैं उसके साथ सर्व कर रही हूँ। इसी तरीके से मैंने खूब सारी मच्छी और प्रॉन्स की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की, आप लोगों के लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। इनफैक्ट पूरा प्लेलिस्ट ही है, आप चेक कर लीजिए। स्पाइस आप आपके स्वाद अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं ये वाली मसाला फ़िश के अंदर। अच्छा, एक पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आप देख सकते हैं ज़्यादा मसाले वाली नहीं है, आप देख सकते हैं, लेकिन मसाला है हाँ, बट अगर आपको ऐसा चाहिए कि बहुत ज़्यादा अच्छा खासा मसाला चाहिए ना, तो आप क्या कीजिए, मैंने 800 ग्राम मच्छी के अंदर बनाया है, आप यही जो मसाला है 500 ग्राम में बना लीजिएगा, तो आपको ज़्यादा मसाला मिल जाएगा। वैसे ये थोड़ी सी नॉर्मल, ज़्यादा मसाला नहीं है इसमें, लेकिन बहुत ही लजीज और बढ़िया है। मसाला तो लगेगा लेकिन एकदम भर भर के मसाला नहीं है, तो वैसे के लिए आप 500 ग्राम मच्छी के अंदर यही क्वांटिटी को 500 ग्राम में बना लीजिए मसाले के साथ। तो है ना बढ़िया सी मज़ेदार सी आज की रेसिपी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे और आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।